में परिवार रहता है घर है बस्तिया ये ये खेता मैदान है यहाँ से इसको निकलना बहुत जरूरीक है क्यूंकि यह ठाब है यहां पूर दोस्तों ये काफी बिक साइज का है इंडियन राक पाइथन यानि कि ये खत्रा इससे बना रहता है और ये हड़ी तोड़ने का विसेश्ट माश्टर है अलाकि इसको इंग्लिस में इंडियन राक पाइथन बोलते हैं गावं में कहीं-कहीं पर इसको आजगर के नाम से भी बोलते हैं. तो चलिए थोड़ा सा देखते हैं, पिछ खाया है लग रहा है, तो जस्तों, जिस गावों सी यह बिलांग करता है, इसको देख कर ऐसा लगता हैं, foster देख को div their खाया पीया है। इसका पेट जो भारा हुआ है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं बिस्वास नहीं होता वह अना कॉंड़ा है थोड़ा सांती बनाएंगे जिस जगाहा है उस काम को पढ़िया और कोई बात नहीं तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफी बिक साइज का है थोड़ा मोटा भी है हुआ है पहर है थी जोड़ा पता ने में नहीं हो अब है जुआ है आप जले तक पावड़य से दर सातूरा बहुत सा ठीज हुआ है इसलिए कहाँ जारसाथ करने की पासमें सब्सक्राइब निए पगड़ां ख़र वापस आवाता है मूली नहीं तो दोस्तों लगता है ये कुछ खाया हुआ है और इसे उठाते हैं लेगा सलते हैं थोड़ा मैदान के लिए दोस्तों काफी ये बिग साइज का लग रहा है तो दोस्तों ये तग्रीबान 8 से 10 फिट का है कि अग्वन लेजा कि अग्वन लेजा कि अग्वन दोस्तों आप देख सकते हैं ये क्या खाया हुआ है इंडियन राक पैथन के नाम से जाना जाता है और कोई भारी भरकम का अच्छी जिए खा चुका है कि अग्वन दोस्तों इसको बच्छाना थोड़ा जरूरी था तो दोस्तों आप अपनी मर्जी से यानि कि इसका छेड़ चाड़ हो जाने पर जो खाया हुआ है ये पल्टी करेगा जरूर तो ऐसे में इन लोगों का कहना था भाई यहां से इसको दूर ले जाए जाए कोई तो गाउं के लोग हैं दिमाग की वाक्ते मार भी सकते थे तो इन्होंने बचाने का काम किया है देखिए क्या है कि दोस्तों काफी लोगों का मानना है कि ये हो सकता है खरगोस खाया हो हो सकता है लोमडी है सियार, फॉक्स, लोमडी, वूल्फ, भेडिया कुछ भी खा सकता है उत्ते को भी खा सकता है बकरी को भी खा सकता है क्योंकि साप ये इंडियर राक पाइथान जितना मोटा होता है अपनी मोटाई से तकरीबन काफी मोटा चीज ये अपने से चार गुना आडगुना तक भी ये कवर करता है तो दोस्तों ये स्थितियां बहुत कम देखने को मिलती है ये अपने सरीर की वज़त से अक्सर इंसानों की बीच में पकड़ा जाता है और जब हमारी घरों के आसपास आता जाता रहता है तो लोग इसे कैंच करवाते हैं देखने पैसा लग आहिकर कोई जानवर है ये चाता जो दोस्तों देख सकते हैं ये नजाइरा पहली बार देखने को मिला काफी वीचल का एंच और भारी भरकम का था आप देख लिए अभी दिखाई देख लिए बताई आप दोस्तों आप देख सकते हैं यह कभी बिख साइज का है आप दोस्तों यह इसकी सरीर हलकी हो चुकी है और यह भाग ही सकता है लेकिन इसको भागने देना नहीं पड़ेगा क्योंकि इसे लेगे चलेंगे जंगल की तरफ रिलीश करेंगे दोस्तों यह काफी बिख साइज का है इसके वी उमर तकरीबन बीदूस वर्ट कुई हो भी दोस्तों ये नजारा बहुत है तो दोस्तों सबसे खास बात ही जीव ही जीव का हाड है चलिए मिशनले विसलते हैं विचारा ये वी तो अपनी पेट के खातिर ऐसा किया है विसलते हैं तो दोस्तों ये कापी खतर्नाक भी होता है में general में शाह साथ में छेंडियो कि ही एन अचर्टारism गार है adding चाहिए अचर्णीब भूणर को चलते है वह ने चाहिए अचर्छ वाई कि गया नहीं मैं कर दो करे दो कर दो कर दो कर दो हाहा वे ले ले एंट बैला वे लाख जाए बाहा पाल दो पहला दरो ले जला हाँ दोस्तों तगरिबन ये कभी विटेड है अब दोस्तों तगरिबन ये कभी विटेड है इस पगड़ा है उकना दल गया है आध लाट ग्रंथिया इसकी और उंध की बहुत एट्वी होती है इसे उंध रिया है ना बड़ी बड़ी काटा धरबहिल को इसी पकड़ता है तो चलिए दोस्तों इसको इसी में पाइक करते हैं ये काफी बिग साइज का जानवर है ऐसे जिमों को फड़ा आपी बचाईए खापी करके इससे देकर कैसा लगता है कि जिस गाउं में रहता है यहां की लोग काफी प्रप्रलित हैं खाए भी ए घर का लग रहा है दोस्तों तो खापी इस सेथ को बना है इसको बचाना अपना परमकर्तब दे है ये बेजवान है चली इसको पोरी में प्पाइप करते हैं तो थेंक दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए यहनि कि आज के लिए और अभी के लिए थेंक्यू बाई प्राक्रतिक का भी मिजाज थोड़ा बंबम है अपने घरों में रहिए सेफ रहिए और इन जीवों को भी बचाएं क्योंकि ये बेजवान है मानों के आसपास में ही दुनिया की सबसे खतरनाक जीव अक्सर पाया जाते हैं तो थेंक्यू